हाँ जी नमस्कार, गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है इस सेशन में। कैसे हैं आप लोग सभी? चलिए भाई देखिए, वर्ग एक का रिजल्ट आ गया, ज्वाइनिंग की प्रोसेस चालू हो गई है। वर्ग दो की पात्रता परीक्षा हो गई, इसके बाद चयन परीक्षा का शेड्यूल आ गया है। लेकिन वर्ग तीन के बारे में <clears throat> जो विषय के अलावा बाकी जो पद होते हैं उसके बारे में तो फिर भी एक अपडेट है, लेकिन विषय परीक्षा के बारे में अभी तक कोई ऐसे ऑफिशियल जानकारी नहीं है। तो आज के इस वीडियो में हम बहुत सारी बातें करेंगे वर्ग तीन के बारे में। अगर आपको वर्ग तीन का सिलेबस और सारी चीजें जाननी है तो वो तो मैं बताऊंगा ही, लेकिन इस समय शिक्षक पदों को लेकर मध्य प्रदेश में क्या स्थिति है, कब परीक्षा हो सकती है, क्या संभावना है वर्ग तीन की, क्योंकि बहुत लंबे समय से हम इसका इंतजार कर रहे हैं, है ना। और इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊंगा कि जिन विद्यार्थियों ने WiNNERS के एप्लीकेशन पे वर्ग तीन का कोर्स खरीदा था, हमने दिसंबर 2022 में वर्ग तीन का कोर्स लॉन्च किया था। उस समय वर्ग दो, वर्ग एक सब कुछ किया था, पर वर्ग तीन का हमने आपसे कहा था कि हम लाइव आपको पढ़ाएंगे जब भी वैकेंसी आने की संभावना होगी। तो एक साल से ज्यादा निकल चुका है, एक साल की वैलिडिटी थी, तो हमने पहला तो आपकी वैलिडिटी बढ़ा दी और अब हम जो वादा किया था वो निभाने जा रहे हैं। तो पिछले आ, मतलब एक साल डेढ़ साल में जितने भी लोगों ने WiNNERS के एप्लीकेशन पे वर्ग तीन का कोर्स खरीदा है उन्हें हम लाइव क्लासेस देने जा रहे हैं, लाइव बैच शुरू कर रहे हैं। तो वर्ग तीन का नया बैच भी आ रहा है, उसकी भी मैं आपको जानकारी दूंगा कब से चालू हो रहा है, क्या सिस्टम रहेगा और अखबारों में, पेपर्स में वर्ग तीन से जुड़ा हुआ क्या क्या अपडेट है, उस सब की बात हम करने वाले हैं। फिर सिलेबस, एग्जाम पैटर्न और क्या क्या खास बातें हैं, उन सब चीजों को हम देखेंगे, है ना। तो एक तो एग्जाम का एक शेड्यूल आया था, इसके अलावा एक और खबर आई थी कि कितने पद खाली हैं, है ना, इन पे हम बात करेंगे। ये मैं बता चुका हूं कि नया लाइव बैच वर्ग तीन का स्टार्ट करना है WiNNERS के एप्लीकेशन पे 20 मार्च से चालू हो रहा है, इसकी जानकारी मैं आपको दूंगा, है ना। और बहुत सारी सुविधाएं, सारी चीजें हैं, लाइव बैच है, नया बैच है, एकदम शानदार तरीके से आपको मिलेगा। और वर्ग एक में भी, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन सभी में WiNNERS के विद्यार्थियों ने इतिहास रचा है। बहुत अधिक मात्रा में, बहुत अधिक संख्या में हमारे विद्यार्थी सिलेक्ट हुए हैं वर्ग एक में, और ये भी हमने बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे शेयर किया था, आप देख सकते हैं। कुछ फोटोज मैं आपको दिखा रहा हूं, संख्या बहुत ज्यादा है जो वर्ग एक में हमारे विद्यार्थी चयनित हुए हैं अभी हाल ही में। ऐसी वर्ग दो में भी इतिहास रचेंगे, और इसके पहले के जो वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन है, इन सब में भी हजारों से ज्यादा बच्चे विद्यार्थी जो हैं वो अलग अलग परीक्षाओं में वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन में सिलेक्ट हुए हैं। और केवल सिलेक्ट नहीं हुए, मतलब मेरिट, जैसे आप देखिए सेकंड नंबर पे सेकंड रैंक है, मेरिट टू है इनकी बायोलॉजी विषय में, मेरिट सिक्स है, तो सब लोगों ने अच्छी मेरिट्स भी ली है, है ना। चलिए देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं और हम केवल टीचर्स एग्जाम की बात करेंगे, है ना। आप अगर यहां पर देखें कि इस साल का इनका एग्जाम का शेड्यूल क्या रहने वाला है, तो यहां तो टीचर्स की कोई एग्जाम नहीं है, टीचर्स की जो एग्जाम है वो केवल इतने में इन्होंने दिखाई है, है ना। तो अगर आप यहां पे सबसे पहले देखते हैं तो एक तो महिला सुपरवाइजर है जिसकी वैकेंसी इन्होंने बताया था कि जून में आएगी। अगर इसके बाद बात करें हम माध्यमिक शिक्षक यानी वर्ग दो माध्यमिक शिक्षक, तो इसके विषय शिक्षक और इन सबका जो आपका चयन परीक्षा है वो होना है। और प्राथमिक शिक्षक के बारे में यहां पे केवल चयन परीक्षा के बारे में लिखा है, है ना। लेकिन आपको यह पता होना चाहिए कि हमारे प्रदेश में शिक्षक के पदों की संख्या जो है, मतलब जितने होने चाहिए और जितने पद हैं उसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस है। ये जो न्यूज है ये मतलब आप समझिए कि बहुत सारी चीजें, बहुत सारे राज इससे हमारे प्रदेश के खुलते हैं कि क्या स्थिति है। ये काफी दिनों पहले खबर आई थी कि पचास हजार से ज्यादा पद शिक्षकों के सरकारी स्कूल में खाली है और कई शिक्षक, कई स्कूलें तो ऐसी है जहां पे एक ही टीचर है। अठारह हजार में एक शिक्षक है, अठारह हजार ऐसे स्कूल्स हैं जिनमें एक ही शिक्षक है। थोड़ा सा इस पे आपको मैं और डिटेल में बताता हूं, थोड़ा सा आपको शायद ये क्लियर ना दिखे, लेकिन मैं आपको जूम करके दिखाता हूं। और इन्होंने यहां पे विषयवार भी लिखा हुआ है कि किस विषय के कितने पद खाली हैं। जैसे यहां से हम थोड़ा सा शुरू करते हैं, पचास हजार पद खाली हैं, अठारह हजार स्कूल ऐसे हैं जहां मात्र एक शिक्षक है। आप सोचिए अठारह हजार ऐसे स्कूल है हमारे प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, जिसमें केवल एक ही टीचर है। तो अठारह हजार तो मतलब अठारह हजार से ज्यादा एक स्कूल में तीन या चार शिक्षक भी अगर यहाँ पे रखते हैं तो आप सोचिए कितनी वैकेंसीज हो जाती है यहाँ पर, है ना। शिक्षकों की बड़ी कमी के चलते राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत शिक्षण कार्य संभव नहीं हो पा रहा है। स्कूलों में विषय के पूरे शिक्षक ही नहीं है तो व्यावसायिक शिक्षा सहित अन्य के लिए विषय विषय क्या बात की जाए। और काफी चीजें यहाँ पे लिखी है। अंग्रेजी और गणित के शिक्षकों की कमी सबसे ज्यादा है। सबसे अधिक अंग्रेजी विषय के फिलहाल यानी सत्रह सौ तिरासी पद हैं, बल्कि मैं मानता हूं कि इससे भी ज्यादा पद खाली हैं अगर अंग्रेजी विषय की हम बात करें। गणित के तेरह सौ बासठ शिक्षकों के पद रिक्त हैं। सबसे ज्यादा कमी ग्रामीण क्षेत्रों में स्कूलों में है। यहाँ अतिथि शिक्षकों को रखकर पढ़ाई कराई जा रही है। यह आंकड़ा भारत की शिक्षा रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के तहत है। अब देखो दो हज़ार इक्कीस के तहत मध्य प्रदेश में स्कूली शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत सामने आया है।
बात 2021 की है। इस बीच में कुछ पद भरे भी गए हैं और बहुत सारे पद खाली भी हुए हैं, तो स्थिति इससे ज्यादा है। रिक्वायरमेंट अगर हम देखें, जितने लोगों की हमें जरूरत है वो इससे भी कहीं ज्यादा है, है ना। और बता दें कि यहां पांच साल तक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया चली है, शिक्षक कमी दूर नहीं हो पाई है। समस्या का दूसरा पहलू यह भी है कि 2018 की शिक्षक पात्रता परीक्षा एक और दो के तहत नियुक्ति प्रक्रिया अब तक पूरी नहीं हुई, जो अभी आपके रिजल्ट आए, और वर्ग दो तो अभी भी हमारा रुका ही पड़ा है। अब देखिए यहां पे अगर आप देखते हैं तो अंग्रेजी के सत्रह सौ तिरासी पद, अंग्रेजी और गणित के सबसे ज्यादा शिक्षकों के पद खाली हैं। उसके बाद केमिस्ट्री, उसके बाद फिजिक्स, उसके बाद जीव विज्ञान, फिर कृषि, कॉमर्स, हिंदी, संस्कृत, इतिहास, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, उर्दू, गृह विज्ञान, भूगोल और अर्थशास्त्र, है ना भाई। तो आप एक चीज तो ये समझें कि पद बहुत ज्यादा खाली है, सरकार पे इसको लेकर एक अच्छा दबाव है, क्योंकि स्कूल्स भी अच्छे से नहीं चल रहे हैं, उतने लोग ही नहीं है जो स्कूल्स में पढ़ा सके। तो वर्ग एक का तो 2024 में भी कहा नहीं जा सकता है, वर्ग दो की चयन परीक्षा है, वर्ग तीन के काफी हद तक चांसेस हैं कि सारे विषय के जो पद हैं उसको लेकर भर्ती निकले, क्योंकि समय काफी ज्यादा हो चुका है और स्थिति यहां पे भी आपके सामने है, ठीक है। तो अभी देखिए ऑफिशियल कहीं भी इसके बारे में आया नहीं है कि कब तक ये वैकेंसी निकल सकती है, पर जैसा मैंने कहा कि बहुत हद तक उम्मीद है कि 2024 में आपको ये वैकेंसी देखने को मिलेगी वर्ग तीन के बारे में, है ना। और इसीलिए हम ये चाहते हैं कि आप इसके लिए पहले से तैयार रहें तो ज्यादा अच्छा है। हमने दिसंबर 2022 में वर्ग तीन का एप्लीकेशन पे कोर्स लॉन्च किया था और हमने सारे विद्यार्थियों को रिकॉर्डेड लेक्चर्स दिए थे और हमने कहा था कि हम आपको लाइव पढ़ाएंगे। और हमने पहले सोचा था कि ठीक है चार छह महीने बाद ही हम लाइव पढ़ा देंगे, तब वैकेंसी आने की उम्मीद थी, लेकिन नहीं आ पाई, तो वो समय थोड़ा आगे बढ़ता गया। पर 2024 में क्योंकि हमें उम्मीद है तो हम उन सारे विद्यार्थियों को, उन उन विद्यार्थियों को जिन्होंने WiNNERS के एप्लीकेशन पे दिसंबर 22 से लेकर आज तक mptet varg 3 का कोई भी mptet varg 3 का आपने कोर्स लिया है, आपको फ्री में लाइव बैच मिलेगा। मतलब रिकॉर्डेड बैच तो आपको मिल गया, लाइव हम पढ़ाने जा रहे हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा उन सभी विद्यार्थियों के लिए जिन्होंने पहले से लिया है। 20 मार्च से हम इसको शुरू कर रहे हैं, है ना। अभी मैं क्वालिफिकेशन और सिलेबस इनकी बात करने वाला हूं, उसको मैं आपको बता रहा हूं। चलो उसके ज्यादा कमेंट से उस पर आ जाते हैं। देखो भाई, शैक्षणिक योग्यता सही मायने में बताऊं तो अभी क्योंकि बीएड और इन चीजों को लेकर कंफ्यूजन है, तो यहां पर मैं एक चीज आपको कह सकता हूं कि फिलहाल बहुत हद तक उम्मीद है कि जो पहले योग्यता रही थी वही रहेगी, बट स्टिल नोटिफिकेशन आने पर ही हम ज्यादा क्लैरिटी के साथ बता सकते हैं। मैंने आपसे पहले भी हमेशा कहा है, अगर आप WiNNERS के साथ जुड़े हैं, मैं हमेशा जब कोई चीज सही होती है या ऑथेंटिक होती है तभी उसे बताने में विश्वास करता हूं, अदरवाइज जो होता आया है उसी को हम ऑथेंटिक और ऑफिशियल मानते हैं।
ठीक है, तो अभी फिलहाल कहना बहुत मुश्किल है कि बीएड का या डीएड का बहुत हद तक चांसेस है कि जो योग्यता पहले से चलती आई है वही रह सकती है, बदलाव होने के चांसेस नहीं के बराबर है, बट स्टिल ओरिजिनल और जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तब तक हमें इंतजार करना पड़ेगा, है ना। तो यहां पर आप एक चीज देखिए, यहां पे आपको पता ही है कि कम से कम 50% अंकों के साथ हायर सेकेंडरी अथवा इसके समकक्ष तथा प्रारंभिक, मतलब हायर सेकेंडरी ट्वेल्थ होना ही चाहिए, और प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्ष का डिप्लोमा या उसके समकक्ष, है ना। तो डिप्लोमा या उसके इक्वल में कुछ भी रहेगा तो आप इसकी एग्जाम दे सकते हैं। आप चाहें तो वीडियो को रोक के और बाकी चीजें पढ़ लीजिएगा। फिर कम से कम 45% अंकों के साथ हायर सेकेंडरी और राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता प्राप्त इनसे 2002 के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में दो वर्ष का डिप्लोमा। ये सारी जो चीज मैं बता रहा हूं ये लास्ट ऑफिशियल नोटिफिकेशन से बता रहा हूं, ठीक है, उसके हिसाब से यहां बता रहा हूं मैं। 50% अंकों के साथ हायर सेकेंडरी अथवा इसके समकक्ष और प्रारंभिक परीक्षा शास्त्र में, शिक्षा शास्त्र में चार वर्ष का स्नातक उपाधि जिसको बीएलएड कहते हैं, यह भी था। अथवा का मतलब क्या हो जाएगा कि इनमें से जिस जो भी कोई एक चीज को आप फुलफिल करते हैं उसके लिए आप भर सकते हैं। 50% अंकों के साथ हायर सेकेंडरी और शिक्षा शास्त्र विशेष शिक्षा में दो वर्षीय आपका डिप्लोमा हो या स्नातक उपाधि तथा प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्ष का डिप्लोमा या इसके समकक्ष। आरक्षित वर्ग जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, निशक्त व्यक्तियों के अभ्यर्थियों को अर्हताकारी अंकों से पांच प्रतिशत तक की छूट दी जाएगी, जो मिनिमम पर, परसेंटेज मांगे गए हैं उसमें, ठीक है। बट नोटिफिकेशन पे मैं आपको ज्यादा बेटर बता पाऊंगा। अभी मैं अनुमान भी लगा दूं, अभी मैं आपको डरा भी दूं या आपका उत्साह भी बढ़ा दूं, उससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। फिलहाल हमारा बेस वही रहेगा जो पिछले नोटिफिकेशन में था और बहुत हद तक चांसेस हैं कि यही इस बार भी रहेगा, but still will wait for official statement. आगे लेकर चलता हूं मैं आपको शिक्षक पात्रता परीक्षा में आ, एंट्री करने के लिए आपके जो न्यूनतम अंक होने चाहिए, तो अगर हम एससी, एसटी, अन्य पिछड़ा वर्ग और दिव्यांग व्यक्तियों की बात करें तो आपके 50% कम से कम होने चाहिए और अन्य के लिए 60%, यानी आपको इतने नंबर तो कम से कम लाना ही है। मेरिट लिस्ट अलग बनेगी, ये मिनिमम मार्क्स है कि भाई इतने तो लाना ही है, तभी आपको आगे देखा जाएगा और मेरिट लिस्ट में आपके बारे में सोचा जाएगा, है ना। अच्छा, अन्य राज्य के विद्यार्थी भी अप्लाई कर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल कर सकते हैं। मिनिमम एज क्या होनी चाहिए? तो उस समय जब नोटिफिकेशन निकला था उस समय 1 जनवरी 2021 के हिसाब से गणना हुई थी, लेकिन मिनिमम एज 18 वर्ष है और लगभग सब इस समय तक तैयार हो ही जाते हैं, है ना। मैक्सिमम की कोई सीमा ही नहीं है, कोई भी टीचर बन ही सकता है। अब बात करते हैं कि इसका एग्जाम का पैटर्न क्या होता है। देखिए, इसमें टोटल 150 प्रश्न होते हैं, 150 अंक होते हैं और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है और पूरा एमसीक्यूज बेस्ड आपका पेपर होता है, है ना। अब देखिए, पांच हिस्सों में आपका पेपर बटा हुआ होता है। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, जिसके आपके तीस सवाल रहेंगे। लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू, तो जनरली जैसे हम लैंग्वेज वन की बात करें तो आपने एक में तो हिंदी भाषा को चुन ही लिया है, और इसके अलावा आप या तो अगले में इंग्लिश को चुनेंगे या फिर आप संस्कृत को चुनेंगे, है ना, इनमें से ही कुछ एक चुनेंगे। इसके अलावा उर्दू भी भाषा होती है, है ना। तो जनरली हिंदी एक भाषा हो जाती है, और जिनका इंग्लिश अच्छा होता है वो इंग्लिश ले लेते हैं, जिसका संस्कृत अच्छा होता है वो संस्कृत। आपको इनमें से ही भाषा चुननी होती है, और इससे भी तीस सवाल रहेंगे, इससे भी तीस सवाल रहेंगे। इसके बाद मैथ्स होता है जो बहुत ज्यादा आसान होता है, मैथ्स से डरना ही मत। और पर्यावरण के भी आपके तीस सवाल होते हैं, टोटल एक सौ पचास क्वेश्चन होते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं इसमें कि यहां पे अगर डेढ़ सौ सवाल हैं तो आप सब में समझिए कि अगर बाल विकास के यहां पे तीस सवाल हैं तो ये पंद्रह पंद्रह में बटे हुए हैं, सारे विषय पंद्रह पंद्रह में बटे हैं। पंद्रह पंद्रह का मतलब क्या है वो भी मैं आपको बता रहा हूं अभी, है ना। मैथ्स भी है तो पंद्रह ही मैथ्स आएंगे, अगर पर्यावरण भी है तो पंद्रह ही आएंगे। तो आप ऐसा समझिए कि अगर टोटल एक सौ पचास प्रश्न हैं तो एक सौ पचास प्रश्न में से आपके विषय के पिचहत्तर प्रश्न रहेंगे और पिचहत्तर का आपका पेडागॉजी रहेगा, जिसको शिक्षा शास्त्र शिक्षण विधियां कहते हैं, वो रहेगा, ये ध्यान रखना। एक सौ पचास प्रश्नों में से पचास परसेंट, हर विषय में पचास परसेंट पेडागॉजी होती है, शिक्षण विधियां, शिक्षा शास्त्र जो उस विषय का होता है वो रहता है। तो अगर गणित है तो पंद्रह प्रश्न गणित के होंगे जो बहुत आसान होते हैं, और पंद्रह प्रश्न आपकी शिक्षण विधियों का होगा, यानी मैथ्स की पेडागॉजी, ठीक है, शिक्षण विधियां पेडागॉजी आपको पता होगा। तो इसीलिए ध्यान रखिए कि पचहत्तर यानी आधा रोल तो पेडागॉजी का ही है और आधा रोल यहां पे उस विषय का है, ठीक है। उम्मीद है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। <clears throat> ठीक, चलिए अब आप अगर चाहें तो यहां पे डिटेल में पूरा देख सकते हैं जो बात मैंने आपको बताई, इन विषय में क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या होता है, वो सारी चीजें यहां पर आप देख सकते हैं, है ना। तो बाल विकास में क्या-क्या आएगा वो सारे टॉपिक्स यहां पर हैं, आप चाहें तो वीडियो को रोक के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना, ये सब उसी में आएगा। लेकिन ये पंद्रह नंबर का मैं बात कर रहा हूं, पेडागॉजी अलग हो जाएगी। फिर अगर हम पांच प्रश्न देखें तो समावेशी शिक्षा की अवधारणा, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की समझ, पांच प्रश्न इसके रहेंगे, और जो पेडागॉजी है उसमें इसके दस ही सवाल रहेंगे, है ना। तो अधिगम और शिक्षा शास्त्र, क्योंकि इसमें बेसिकली बच्चों की जो साइकोलॉजी, क्या मेथड्स होनी चाहिए, कैसे समझाया जाए, इन सब के बारे में शिक्षण विधियां होती है। वही गणित और अन्य सभी विषयों के बारे में भी होती है, ठीक है।
इसके बाद हिंदी की बात करें तो हिंदी विषय में पंद्रह नंबर में क्या क्या आएगा वो सब यहाँ पे दिया है। अपठित यहाँ पे हो जाएंगे, गद्यांश हो जाएगा, नाटक, एकांकी, घटना, निबंध, कहानी पर आधारित हो जाएगा, है ना। और समझ, अवबोध, व्याख्या, तो आप इसको पढ़िए। और अगले जो पंद्रह सवाल रहेंगे वो यही रहेंगे। और ये कॉमन है, पेडागॉजी इतना अच्छा है कि अगर आप एक बार अच्छे समझ ले तो वो बाकी विषयों में भी आपको काम आता है, है ना। तो भाषा सीखना और ग्रहणशीलता क्या है, भाषा शिक्षण के सिद्धांत, भाषा शिक्षण में सुनने बोलने की भूमिका, ये पेडागॉजी हो गई। इसके बाद अगर इंग्लिश की बात करें तो पंद्रह क्वेश्चंस आपके कॉम्प्रिहेंशन, पंद्रह क्वेश्चंस आपके पेडागॉजी के रहेंगे, वो इस प्रकार हैं। संस्कृत की बात करें तो पंद्रह प्रश्न संस्कृत भाषा से और पंद्रह प्रश्न आपके संस्कृत के शिक्षा शास्त्र, शिक्षण विधियों से हो गए। गणित, तो गणित बहुत इजी आता है, गिने चुने आठ या दस टॉपिक होते हैं और मुझे लगता है कि इसका मैथ्स मुश्किल से एक महीने का होता है, एक महीने में आराम से कोई भी सीख सकता है, बहुत इजी है। और फिर वही गणित की यहाँ पे पूरी शिक्षण विधियां और शिक्षा शास्त्र आ जाएगा, पेडागॉजी आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार पर्यावरण है तो उसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और पर्यावरण में क्या क्या आता है वो आप देख लें, और आखिरी में पर्यावरण का ये जो पेडागॉजी है ये आ जाएगा। पर्यावरण में यहाँ पे एक छोटी सी चीज आप ध्यान रखिएगा कि ये 20 और 10 में डिवाइडेड होता है, है ना, यानी 20 प्रश्न पर्यावरण के रहेंगे और पेडागॉजी के केवल 10 सवाल रहेंगे, और ये चीज यहाँ पे आपकी पूरी हो जाएगी, ठीक है। उम्मीद है आपको इतनी तो बात समझ में आई गई होगी। वर्ग दो चयन परीक्षा का कोर्स ऑलरेडी WiNNERS के एप्लीकेशन पे चल रहा है। जो एक बात मैंने आपसे कही, मैं फिर बता रहा हूं कि दिसंबर 2022 में हमने WiNNERS के एप्लीकेशन पर वर्ग तीन का बैच स्टार्ट किया था, लेकिन उस समय वैकेंसी आने में समय था, तो हमने सभी बच्चों को यह वादा किया था कि हम आपको अभी रिकॉर्डेड बैच ले लो और आपको लाइव भी हम देंगे। तो अब उस समय से लेकर आज तक जितने भी विद्यार्थियों ने कोर्स खरीदा है वर्ग तीन का, तो आप सबके लिए अच्छी बात यह है कि 20 मार्च से लाइव बैच शुरू हो रहा है और इसके लिए कोई चार्जेस आपको नहीं देना है। अब आप समझिए, है ना, WiNNERS में कितना आपका ध्यान रखा जाता है, अब इस बात की कल्पना नहीं कर पाएंगे। हम चाहें तो भाई हम बोल सकते हैं कि नहीं आई वैकेंसी, अब हम नया बैच चालू कर रहे हैं जिसको लाइव पढ़ना हो पढ़ो। आप सोचिए कि जिसने दिसंबर 2022 में खरीदा होगा और 20 मार्च से जिसको बैच मिल रहा होगा उसकी वैलिडिटी 20 मार्च 2025 तक की हो गई। यानी आपने लिया था 22 में, आपका कोर्स की वैलिडिटी आपको 25 तक मिल रही है। जनरली एक साल की वैलिडिटी होती है, तो आपने जब भी कोर्स लिया होगा उसके बाद से आपको एक साल तक की वैलिडिटी मिलेगी आगे भी। तो हम सारे विद्यार्थियों को, मतलब जिन्होंने भी कोर्स लिया है, सबकी वैलिडिटी रिवाइज हो जाएगी और अब 20 मार्च से वो काउंट होगी, और जो नए जुड़ेंगे, आगे जुड़ेंगे, उसकी वैलिडिटी उसी के हिसाब से एक साल आगे बढ़ जाएगी। तो उन सभी विद्यार्थियों को हम लाइव बैच फ्री दे रहे हैं जिन्होंने उस समय से लेकर आज तक एमपीटेट खरीदा है, और जिन्होंने नहीं खरीदा है वो चाहे तो अब जुड़ सकते हैं।
बारह सौ निन्यानवे इसकी फीस है। बाल विकास, हिंदी, अंग्रेजी, पर्यावरण, गणित, ये सारे विषय यहाँ पे उपलब्ध हैं। और इसके अलावा जो विषय हैं वो भी आपको सब मिलेंगे, पूरा लाइव आपको पढ़ने को मिलेगा। पहले हम पाँच क्लासेस चालू कर रहे हैं, ठीक है। एक संस्कृति बचता है, वो भी आपको पढ़ाया जाएगा, उसकी चिंता नहीं करनी है। पर पहले आप चार पाँच क्लासेस में सेटल हो जाएँ, उसके बाद आपकी और संख्या हम बढ़ा देंगे, है ना। लेकिन हाँ, उर्दू या और कोई भाषा नहीं पढ़ा पाएँगे, जो विषय हैं वो सब यही हैं, बाल विकास, हिंदी, अंग्रेजी, पर्यावरण, गणित और बचा संस्कृत, वो भी हम पढ़ाएँगे। संस्कृत आपको चिन्मय सर पढ़ाएँगे, जो ऑलरेडी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, उनका आपने पहले भी यूट्यूब पे सेशन देखा होगा और यहां भी उनको पढ़ाया जाएगा, यहां भी आप उनका कोर्स मिलेगा। तो 20 मार्च से ये चालू हो रहा है, लाइव बैच है, आप बाद में इसको रिकॉर्डेड भी देख सकते हो। संस्कृत भी इसके अंदर इंक्लूड है, पर कुछ दिनों में ही हम संस्कृत भी स्टार्ट कर देंगे, उसमें भी कहीं कोई दिक्कत नहीं है, वो भी आपको मिल जाएगा। पर एकदम से जब क्लासेस ज्यादा हो जाती है तो थोड़ी सी दिक्कत आती है, और अगर पॉसिबल हुआ तो हम 20 मार्च से संस्कृत भी चालू कर देंगे, है ना। बाकी टीचर हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि टीम हमारी आपको पता ही है, WiNNERS की इतनी बड़ी टीम है, है ना। हर विषय के हमारे पास दो दो तीन तीन शिक्षक हैं। तो सबसे खास बात आपको WiNNERS में जो मिल जाती है वो ये कि एक्सपर्ट टीचर्स हैं, सारे एक्सपीरियंस टीचर्स हैं, और कहीं से कहीं तक, और WiNNERS है तो आपको फुल सपोर्ट, हर प्रकार की सुविधा वो आपको मध्य प्रदेश में कहीं से भी आप कंपेयर करेंगे आपको चार गुना ज्यादा ही मिलेगी WiNNERS में, है ना। तो ये स्टार्ट हो रहा है, जो पुराने बच्चे हैं बिल्कुल तैयार हो जाइए। आने वाले कुछ दिनों में पुराने सारे विद्यार्थियों के बैचेस को हम अपग्रेड कर देंगे, आपको ये नया बैच दिखने लगेगा, क्लासेस दिखने लगेंगी और वैलिडिटी भी आपकी एक साल और आगे बढ़ जाएगी, 2025 तक हो जाएगी। जो नए लेंगे, आप जिस दिन से लेंगे उस दिन से आपको एक साल की वैलिडिटी इसमें मिल जाएगी। क्लियर है? ऑफलाइन भी स्टार्ट होगा, उसके लिए आप इंदौर आके जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा वर्ग दो के भी बैचेस उपलब्ध हैं, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, हिंदी, गणित, संस्कृत, अंग्रेजी, चौदह सौ निन्यानवे पर सब्जेक्ट में आप ले सकते हैं। टीचर्स में दिखा देता हूं, आप देख लीजिएगा। गणित के लिए आपको वैभव सर मिल जाएँगे, सामाजिक विज्ञान के लिए हमारे पास तीन तीन शिक्षक हैं जो अलग अलग विषय आपको पढ़ाएँगे। विज्ञान में दो टीचर्स हैं, अंग्रेजी में आपके पास एक टीचर है, संस्कृत में, संस्कृत आपको चिन्मय सर पढ़ाएँगे वर्ग तीन में भी, है ना, चिन्मय सर ही आपको संस्कृत पढ़ाएँगे। ये मैं वर्ग दो का दिखा रहा हूं, वर्ग तीन में चिन्मय सर आपको मिलेंगे जो संस्कृत पढ़ाएँगे, ठीक है। और हिंदी में हम डबल टीचर एडवांटेज भी दे रहे हैं, हिंदी का भी आप अलग से ले सकते हैं वर्ग दो का। एक बार आपको मैं जल्दी से प्रोसेस बता देता हूं। आप जब WiNNERS के एप्लीकेशन पे जाएँगे तो पेड कोर्सेज सेक्शन में जाएँगे, टीईटी सेक्शन में जाएँगे, यहां पे आप ज्वाइन बटन पे क्लिक करेंगे तो वर्ग तीन, वर्ग दो जो भी बैच आपको लेना है, यहां जब जाएँगे तो आपका मोबाइल नंबर कंफर्म किया जाएगा, इसको आप सबमिट करेंगे तो आपके पास व्हाट्सएप पर और एसएमएस पे एक लिंक आ जाएगी, आप उसमें पेमेंट करेंगे, आपका कोर्स एक्टिवेट हो जाएगा और आप लाइव क्लासेस देख पाएँगे। लाइव नहीं देख सकते हैं किसी कारण से, आप बाद में रिकॉर्डेड क्लासेस आराम से देख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, क्लियर है भाई इतनी बात सभी को? और आपका जब कोर्स एक्टिवेट हो जाए तो माय कोर्सेज में जाइए और यहाँ पे आपको अपना कोर्स दिखने लगेगा। बाकी WiNNERS के आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, है ना। और ये सारे तो हमने वर्ग एक के हमारे इस बार के जो रिजल्ट्स हैं वो आपको दिखाए थे। बहुत अधिक मात्रा में इस बार भी विद्यार्थी चयनित हुए हैं और हर बार की तरह मेरिट टू, मेरिट थ्री, कई कैटेगरीज में मेरिट वन, सारे विद्यार्थी आपको WiNNERS के दिखाई देंगे, है ना। और अब वर्ग तीन, वर्ग दो में भी winners institute, मतलब आप सब मिलकर जो है इतिहास रचने वाले हैं। ठीक है भाई। <clears throat> हाँ, किसी भी आप किसी दूसरे के यूपीआई, फोन पे, गूगल पे, एटीएम कार्ड किसी से भी पेमेंट करा सकते हो। ऐसा नहीं कि जिसको कोर्स लेना है वही पे करे, पे कोई भी कर सकता है। सब कुछ हम ही इसमें आपको पढ़ाएँगे, है ना। सारे विषय, मैंने आपसे क्या कहा, सारे विषय, सारे विषय की पेडागॉजी, सब कुछ इंक्लूड है, सब कुछ आपको पढ़ाया जाएगा बहुत अच्छे से, कहीं से कहीं तक आपको दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, अभी पात्रता और चयन परीक्षा के बारे में कहना थोड़ा सा मुश्किल है, जैसे ही कुछ ऑफिशियल आएगा मैं आपको बताऊँगा, उसकी जानकारी भी दूँगा। ठीक है। ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए कुछ कीजिए। लीला जी, अभी हमने क्या कहा, ओल्ड स्टूडेंट्स को तो फ्री में ही दे रहे हैं ना। ये लाइव बैच जो है ओल्ड स्टूडेंट्स को तो फ्री मिल रहा है। जिसने भी दिसंबर 2022 को जो एमपीटेट का वर्ग तीन का बैच लॉन्च किया था, तो अगर आपने वो लिया है तो आपको तो ये फ्री मिल रहा है। और इससे ज्यादा क्या चाहते हैं पुराने बच्चे, बताइए। ठीक है भाई, कई लोग तो कोर्स लेकर ही भूल गए कि ऐसा कोई भी वादा किया था, लेकिन अब सोचिए कि 2022 में जो वादा किया है वो 2024 में हम पूरा कर रहे हैं बिना आपके कहे। तो आप इससे अंदाजा लगा लो ना कि हम कितने, हमारे शब्द और हमारी जुबान की कीमत कितनी समझते हैं, है ना। हाँ, 2024 में पूरी उम्मीद है वैकेंसी आने की, बट स्टिल, और इसीलिए देखो 2023 में चांस नहीं थे, हमने 2023 में बैच स्टार्ट नहीं किया, 2024 में चांस है, और ऐसा ना हो कि इतना कम समय मिले कि आप तैयारी ना कर सकें, इसीलिए हमने लाइव बैच को रोक के रखा था कि लाइव बैच जब हम देंगे जब संभावना बहुत ज्यादा होगी। अब समय है कि तैयारी शुरू कर दी जाए, सिलेबस पूरा अच्छे से पढ़ लिया जाए, अपने आप को तैयार रखें, क्योंकि यस वैकेंसी आ सकती है 2024 में, और सिलेबस इतना बड़ा है कि काफी टाइम लग जाएगा आपको सब सारी चीजों कवर करने में। तो तैयार कर लेंगे, अच्छे नोट्स बना लेंगे, सारी चीजें बढ़िया व्यवस्थित कर लेंगे, और वैकेंसी आ गई तो सोने पर सुहागा हो जाएगा, और आप उन लोगों से आगे हो जाएँगे जो उस समय तैयारी करने का सोचेंगे, क्योंकि आप तब तक तैयार होंगे, आप रिवीजन और प्रैक्टिस मोड पे होंगे, बाकी लोग उस समय शुरू कर रहे होंगे। तो इसीलिए अच्छा मौका है, अभी से आप शुरू करिए, पूरा सिलेबस सारी चीजें आपको इसमें कवर कराई जाएगी। हाँ बिल्कुल जीवन जी भर सकते हैं आप भी फॉर्म। हाँ वर्ग दो की फ्रेश वैकेंसी 2024 में तो नहीं आएगी, 2025 में आएगी, क्योंकि अभी तो वर्ग दो की चयन परीक्षा बची है। तो फ्रेश में तो वर्ग तीन का ही एग्जाम आएगा, लेटेस्ट और फ्रेश वैकेंसी। वर्ग एक, क्योंकि अभी तो ज्वाइनिंग और यही चल रहा है, तो वर्ग एक और वर्ग दो की फ्रेश वैकेंसी इस साल नहीं आएगी, वर्ग तीन की आ सकती है, क्योंकि बाकी वर्ग एक वर्ग दो की तो अभी प्रोसेस ही चल रही है पुरानी वैकेंसीज की। ठीक है, उम्मीद है कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। योग्यता, सिलेबस, एग्जाम पैटर्न, आयु, क्वालिफिकेशन, इनसे भी सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और पुराने विद्यार्थी अब एकदम खुश होंगे कि ठीक है, अब उन्हें पढ़ने का यहाँ पे मौका शानदार मिलने वाला है। तो 20 मार्च से नया बैच स्टार्ट हो रहा है, लाइव बैच। जो नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइए और शानदार तरीके से घर बैठे आप पढ़ाई कर सकते हैं। इंदौर सेंटर पे भी आके आप पढ़ सकते हैं, लेकिन अभी इंदौर में ऑफलाइन की बैच हमारी डिसाइड नहीं हुई है। लेकिन आप किसी भी कारण से नहीं आ सकते, आप ऑनलाइन पढ़िए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। शानदार सुविधाएं और क्वालिटी के साथ आपको घर बैठे पढ़ने को मिलेगा, है ना। और WINNERS है तो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत आने ही नहीं देंगे। हर समय हर मौके पर हम आपके साथ हैं, तो निश्चिंत रहें। ठीक है, चलिए तो विदा लेता हूं। यही सारी इंफॉर्मेशन आपको देनी थी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।